नमस्कार किसान भाइयों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel H K farmer युवा किसान में। किसान साथियों, आज अपने गांव के एक किसान के खेत में आए हैं जिन्होंने बेड बनाकर और ड्रिप लगाकर गोभी की खेती की है। आज उनका पूरा हम सेटअप दिखाएंगे ड्रिप सिस्टम का, कि वो कैसे खेती कर रहे हैं ड्रिप सिस्टम लगाकर। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। ये डीजल इंजन है और इन्होंने डीजल इंजन पर ही ड्रिप सिस्टम लगवाया है। और ये फिल्टर है, देख सकते हैं, और आगे भी एक फिल्टर है, इन्होंने डबल फिल्टर लगवाया है। और ये जो पाइप देख रहे हैं ये मेन लाइन वाला पाइप है जिसमें ड्रिप का पाइप कनेक्ट होता है। और इधर देख सकते हैं इनकी गोभी की फसल है और इसमें सिंचाई किया जा रहा है। आपको इनके खेत में लेकर चलेंगे जहाँ पर पानी जा रहा है। तो चलिए इनके खेत में चलते हैं। और ये देख सकते हैं हम लोग खेत में जा रहे हैं। इनके इधर जो गोभी की फसल है इसमें सिंचाई हो गया है। और देखिए इधर पानी भी काफ़ी ज़्यादा हो गया है। इन्होंने बताया कि तीन घंटे रोज़ाना शाम को चलाते हैं खेत में ड्रिप। और इधर देखिए, इधर अभी पानी नहीं आया है। इसमें यह है कि इधर की जो पाइप है ड्रिप वाली, इसमें एक ही छेद है। और जो पहले दिखाए हैं जिधर पानी भर गया था वो डबल छेद वाली पाइप थी ड्रिप की, इसलिए उधर ज़्यादा पानी आ रहा था। देख सकते हैं आधे तरफ पानी हो गया है, आधे तरफ नहीं हुआ है। आधे तरफ जो नली है ड्रिप की वो डबल वाली छेद, डबल छेद वाली है और इधर सिंगल छेद वाली है, इसलिए इधर पानी आने में थोड़ा टाइम लग रहा है। और इनका गोभी का फसल देख सकते हैं जिसकी बुआई इन्होंने बेड बनाकर और ड्रिप बिछा कर लगाया है। और ये देख सकते हैं इन्होंने किसान भाइयों पाँच एकड़ में गोभी की खेती किया है। और ये देख सकते हैं बेड से बेड की इनकी दूरी की बात कर रहे हैं, इनसे बेड से बेड की जो दूरी है वो दो फीट है। और इन्होंने एक बेड पर दो लाइन गोभी लगाया है। और ये इनका मशीन है, यहाँ से देख सकते हैं जहाँ पूरा सेटअप आपको दिखाए। किसान भाइयों, ये हमारे गांव में पहले किसान हैं जिन्होंने बेड बनाकर और ड्रिप की पाइप बिछाकर गोभी का खेती लगाया है। किसान भाइयों, ये इसी में फरवरी के महीने में गोभी निकलने के बाद इसमें ताइवानी तरबूज और खरबूज का खेती करेंगे, इसीलिए इन्होंने ड्रिप लगवाया है। तो इनका जो खरबूजे और तरबूज का वीडियो है आपको भी देखने को मिलेगा। और ये गोभी की फसल देख सकते हैं काफ़ी बढ़िया है, जिसको लगाए हुए बीस दिन हो गए हैं। और देखते हैं इनको गोभी की खेती में कितना मुनाफा होता है। जब इनका गोभी का फसल निकलने लगेगा तो आपको ज़रूर हम दिखाएंगे इनका। किसान भाइयों, जो ये किसान हैं वो इस समय उपलब्ध नहीं है खेत में, उनका आदमी है जो इनका खेत का सिंचाई कर रहा है। और ये रोज़ाना तीन घंटे ड्रिप सिस्टम चलाते हैं सिंचाई करने के लिए। किसान भाइयों, अगर आप भी ड्रिप लगवाना चाहते हैं तो ड्रिप ज़रूर लगाइएगा। ड्रिप लगाने से बहुत फ़ायदे हैं, इसमें खरपतवार नहीं आते हैं और इसमें एक ही एक और फ़ायदा है कि इसमें कि ज़्यादा लेबर का खर्च नहीं होता है। अगर ज़्यादा अगर आप सब्जियों की खेती करना चाहते हैं, पानी की बचत भी होती है और फसल भी काफ़ी अच्छा होता है। और इसमें एक खासियत ये और है कि आपको खाद पाइप के द्वारा दे सकते हैं पौधे पौधे। तो वीडियो कैसी लगी, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा और मिलते हैं।